नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को राजन सीरीज के लघुत्तरीय क्वेश्चंस कराऊंगा, तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, इसमें बीच बीच में कुछ क्वेश्चन छोड़ दिए गए हैं, तो वो ऐसे क्वेश्चन हैं या तो बहुत बार हल करवाए जा चुके हैं और या तो बहुत आसान है। तो देखिए, फिर भी अगर किसी को ऐसे क्वेश्चंस में प्रॉब्लम है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर वो क्वेश्चन भेज करके उसके सॉल्यूशन की जानकारी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर कोशिश की गई है कि सारे क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएं, लेकिन फिर भी जो बहुत आसान क्वेश्चन है और या तो कई बार उनको हल कराया जा चुका है तो वही क्वेश्चन इसमें छोड़े गए हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न समीकरण को हल कीजिए। ये क्वेश्चन देख लीजिए, 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है और ये समीकरण दिए हुए हैं, इनको सॉल्व करना है। तो इनको आप किसी भी विधि से हल कर सकते हैं, चाहे इनको आप प्रतिस्थापन विधि से हल करें और चाहे विलोपन विधि से। तो यहाँ पर देखिए, ये हो जाएगा समीकरण एक और ये हो जाएगा समीकरण दो। तो यहाँ पर देखिए, हम इनको विलोपन विधि से हल करेंगे। यहाँ पर देखिए, कोई भी पद जो है बराबर नहीं है, यानी कि जो x और y के गुणांक हैं वो ना तो देखिए यहाँ पर x के गुणांक बराबर हैं और ना तो y के गुणांक बराबर हैं, और जब तक बराबर नहीं होंगे तब तक जो है विलोपन विधि में इनको जो है काटा नहीं जा सकता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि समीकरण एक को सात से गुणा कर लेंगे और समीकरण दो को जो है दो से गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब इसको सात से गुणा करेंगे तो दो सते चौदह हो जाएगा और यहाँ पर इसको जब दो से गुणा करेंगे तो सात दूनी चौदह, यानी कि यहाँ पर दोनों में x के गुणांक जो है वो चौदह हो जाएंगे, यानी कि बराबर हो जाएंगे। तो जो x वाला पद है वो काटा जा सकता है। तो यही काम यहाँ पर कर लेंगे। देखिए, समीकरण एक में समीकरण एक में सात से तथा समीकरण दो में तथा समीकरण दो में दो से गुणा करने पर दो से गुणा करने पर, तो इस तरीके से इसमें गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, पहला समीकरण हो जाएगा सात दूनी चौदह एक्स और फिर माइनस, यानी कि इस पूरे समीकरण में जो है सात से गुणा करेंगे और यहाँ पर हो जाएगा सात त्रिक इक्कीस एक्स इक्कीस वाई और फिर यहाँ पर देखिए तेरह सते इक्यानवे, तो यहाँ पर देखिए इक्यानवे हो जाएगा। और देखिए इसको मान लेंगे समीकरण तीन, यानी कि ये पहला समीकरण था, लेकिन अब जो है यहाँ पर पहला और दूसरा समीकरण हो जाएगा। तो अब यहाँ पर गुणा करने पर इसको तीन मान लेंगे। अब इसमें देखिए दो से गुणा करेंगे तो दो सते चौदह एक्स हो जाएगा और माइनस दो दूना चार वाई हो जाएगा और फिर देखिए दो दूना चार यानी कि चालीस हो जाएगा।
अब इस समीकरण को मान लेंगे समीकरण चार, और उसके बाद देखिए यहाँ पर x के गुणांक बराबर हैं और यहाँ पर देखिए जो है जो इसके चिन्ह है वो भी समान है, तो इसलिए यहाँ पर लिखेंगे घटाने पर, क्योंकि जब चिन्ह समान होते हैं तब लिखते हैं घटाने पर, और जब चिन्ह विपरीत होते हैं तो लिखते हैं जोड़ने पर। तो यहाँ पर देखिए चिन्ह समान है तो यहाँ पर लिखेंगे घटाने पर, और घटाने पर देखिए इनके चिन्ह चेंज हो जाएंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए प्लस है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, और यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, और यहाँ प्लस है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा। अब ये x वाले जो पद हैं ये कैंसिल हो जाएंगे, और यहाँ पर देखिए कितना आ जाएगा, यहाँ पर देखिए माइनस का इक्कीस है और यहाँ पर प्लस का चार है, तो इक्कीस में से चार घट जाएगा, तो यहाँ पर देखिए आ जाएगा सत्रह, और माइनस का आएगा क्योंकि माइनस वाली संख्या बड़ी है, तो यहाँ पर माइनस का सत्रह वाई आ जाएगा। और फिर यहाँ इक्यानवे में से देखिए चालीस घट जाएगा, तो इक्यानवे में से चालीस घट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा इक्यावन, और ये आएगा प्लस का क्योंकि प्लस की संख्या यहाँ पर बड़ी है। अब क्या करेंगे, y को इधर ही रखेंगे और सत्रह को इधर पक्षांतर कर देंगे, तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा इक्यावन और माइनस का सत्रह। अब यहाँ पर देखिए सत्रह तिया इक्यावन होता है, तो यहाँ पर माइनस का तीन आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए ये y का मान निकल आएगा। अब क्या करेंगे, y का मान किसी भी समीकरण में रख करके x का मान निकाला जा सकता है। तो यहाँ पर लिख लेंगे y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो यहाँ पर देखिए समीकरण एक में y का मान रख लेंगे, तो समीकरण एक है देखिए two x minus three y बराबर तेरह, तो यहाँ पर देखिए y की वैल्यू है माइनस का तीन, तो यहाँ पर टू एक्स माइनस यहाँ पर देखिए थ्री इंटू माइनस का थ्री हो जाएगा और बराबर हो जाएगा तेरह। अब यहाँ पर देखिए तीन का तीन से गुणा कर लेंगे, तो यहाँ पर देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का तीन त्रिक का नौ और बराबर में हो जाएगा तेरह, और फिर इस नौ को इधर पक्षांतर कर लेंगे तो टू एक्स बराबर हो जाएगा तेरह माइनस नौ। अब यहाँ पर टू एक्स बराबर हो जाएगा, देखिए तेरह में से नौ को घटा देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा चार, और फिर x को इधर रखेंगे और जो है टू को भी इधर पक्षांतर कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा चार बटे दो। तो इस प्रकार से x बराबर हो जाएगा दो और y बराबर कितना आया है, y बराबर देखिए आया है माइनस का तीन। तो इस प्रकार से x बराबर दो और y बराबर माइनस तीन इसका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से ये क्वेश्चन किया जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, four cot square पैंतालीस degree minus sec square sixty degree plus sine square thirty degree का मान ज्ञात कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन भी 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए फोर काट स्क्वायर पैंतालीस डिग्री दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए फोर इंटू काट पैंतालीस का मान वन होता है तो वन का स्क्वायर कर देंगे और माइनस देखिए सिक्स सिक्सटी डिग्री का मान होता है, देखिए कास में जो है सिक्सटी डिग्री का मान एक बटे दो होता है, तो जो है सेक में कितना हो जाएगा, तो सेक में मान हो जाएगा इसका दो। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए हो जाएगा दो का स्क्वायर और फिर यहाँ पर देखिए प्लस है और फिर साइन स्क्वायर थर्टी, तो यहाँ पर देखिए साइन का मान साइन थर्टी का मान एक बटे दो है, तो यहाँ पर एक बटे दो का होल स्क्वायर हो जाएगा। और फिर जो है इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो राजन सीरीज में गलत लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर देखिए जो है यहाँ पर माइनस दिया हुआ है और जो है उसके सॉल्यूशन में प्लस दिया हुआ है, तो इस तरीके से क्वेश्चन गलत लगा हुआ है राजन सीरीज में, तो इसको आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए जब माइनस यहाँ पर लगाएंगे तो जो है इसका उत्तर एक बटे चार आएगा और जब प्लस होगा तो प्लस वाले में उत्तर देखिए तैंतीस बटे चार आएगा। तो ये आप लोग अच्छे से समझ लेना। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पेपर में जैसा यहाँ पर आए लिख करके, यानी कि माइनस आए तो आप माइनस के हिसाब से हल कर दीजिएगा और प्लस आए तो प्लस के हिसाब से हल कर दीजिएगा। बाकी यहाँ पर देखिए जो है इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा चार, क्योंकि वन का स्क्वायर वन ही होगा और फिर चार से गुणा करेंगे तो यहाँ पर चार हो जाएगा, माइनस यहाँ पर दो का स्क्वायर हो जाएगा दो दूना चार और फिर प्लस यहाँ पर है तो प्लस लगा देंगे, फिर एक बटे दो का होल स्क्वायर है तो एक बटे चार हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चार से चार कैंसिल हो जाएगा तो एक बटे चार आ जाएगा। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। और देखिए जब यहाँ पर माइनस होगा, सॉरी यहाँ पर जब प्लस होगा तो प्लस वाली कंडीशन में इसका उत्तर चेंज हो जाएगा, ये आप लोग अच्छे समझ लेना। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, पार्श्व चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, पार्श्व चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है और ए ओ बी व्यास है। वृत्त का बिंदु सी और डी इस प्रकार है कि कोण सी ए बी बराबर थर्टी डिग्री और कोण ए बी डी बराबर चालीस डिग्री, तो कोण सी ए डी और कोण सी बी डी ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2020 में पूछा गया है। यहाँ पर कहा गया है कि जो ए ओ बी है ये वृत्त का व्यास है और जो है कोण सी ए बी, देखिए सी ए बी ये दिया हुआ थर्टी डिग्री और कोण ए डी बी यानी कि ये कोण जो है देखिए ए बी डी यानी कि ये कोण जो है दिया हुआ है चालीस डिग्री और हमको निकालना क्या है कोण सी ए डी यानी कि सी ए डी यानी कि ये पूरा कोण निकालना है और सी बी डी यानी कि ये पूरा कोण निकालना है। तो यहाँ पर देखिए एक प्रमेय होती है, देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोग चित्र में समझ लीजिए, यानी कि इस तरीके के जो चित्र वाले क्वेश्चन होते हैं रेखागणित के, उसमें क्या करते हैं कि सबसे पहले जो है क्वेश्चन को चित्र में समझ लेते हैं और जब चित्र आपकी समझ में आ जाएगा तो क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से हल किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो चित्र बना हुआ उसकी सहायता से सबसे पहले सारे कोण सीख लीजिए कि कैसे ये क्वेश्चन हल किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए एक प्रमेय होती है कि अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, या कह सकते हैं कि जो है व्यास के द्वारा परिधि पर बना कोण समकोण होता है। तो यहाँ पर देखिए ये व्यास है और व्यास के द्वारा देखिए ये जो है कोण परिधि पर बन रहा है, यानी कि ये कोण 90 डिग्री का हो जाएगा। और इसी प्रकार से यहाँ पर नीचे भी देखिए ये व्यास पर जो है कोण बन रहा है, यानी कि इस व्यास के द्वारा देखिए ये कोण परिधि पर बन रहा है, तो ये भी 90 डिग्री का हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए एक जो है त्रिभुज ए बी सी बन रहा है और एक त्रिभुज जो है ए बी डी बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये 30 डिग्री का है और ये 90 डिग्री का हो जाएगा। तो देखिए त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो यहाँ पर उसकी सहायता से ये वाला कोण निकल आएगा। और इसी तरीके से जब ये वाला त्रिभुज लेंगे तो ये 40 डिग्री का है और ये 90 डिग्री का हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखिए ये अर्धवृत्त में बना कोण है तो ये 90 डिग्री का हो जाएगा। और उसके बाद देखिए जो है त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों से ये वाला जो है कोण निकल आएगा। और जब ये निकल आएगा और ये निकल आएगा तो इन दोनों को जोड़ करके जो ये पूरा कोण है ये निकाला जा सकता है। और इसी तरीके से इन दोनों को जोड़ करके ये पूरा कोण निकाला जा सकता है। तो इसी प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। एक बार पुनः इस क्वेश्चन को चित्र में समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये 30 डिग्री का कोण है और जो है अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। उस प्रमेय की सहायता से इस कोण को और इस कोण को 90 90 डिग्री का कर देंगे और फिर दो त्रिभुज बन रहे हैं, एक ये त्रिभुज बन रहा है और ये एक ये त्रिभुज बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये 90 का हो गया, ये 30 का हो गया, तो ये कितने का हो जाएगा, 30 और 90 को जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए 120 डिग्री हो जाएगा और 120 को 180 में से घटा लेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पर ये 60 डिग्री निकल आएगा और उसके बाद देखिए ये 40 डिग्री है और ये जो है 90 डिग्री का हो जाएगा। और फिर जो है ये हमको निकालना है, तो इस त्रिभुज में देखिए 180 में से 40 और जो है 90 को जोड़ करके घटा देंगे तो हमारा ये कोण निकल आएगा। तो देखिए 40 और 90 कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 130। तो इस प्रकार से 180 में से 130 को घटाएंगे तो 50 डिग्री आ जाएगा, यानी कि ये 60 डिग्री का कोण निकला है और ये 50 डिग्री का कोण निकला है। तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे कि ये कोण हमको पूरा निकालना है, तो यहाँ पर 30 और 50 को जोड़ देंगे तो 80 डिग्री ये आ जाएगा। और जो है इस कोण को यहाँ पर देखिए जोड़ देंगे तो ये 60 डिग्री आया और ये 40 डिग्री आया, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर 100 डिग्री आ जाएगा, यानी कि 100 डिग्री इसका मान आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ऊपर लिख लेंगे कि अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। अर्धवृत्त में अर्धवृत्त में बना कोण बना कोण समकोण होता है, समकोण होता है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, कोण ए सी बी बराबर कोण ए सी बी बराबर 90 डिग्री का हो जाएगा। और इसी प्रकार से देखिए जब ये कोण 90 डिग्री का हो जाएगा तो ये भी कोण जो है 90 डिग्री का हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख लेंगे इसी प्रकार इसी प्रकार कोण ए डी बी बराबर ए डी बी बराबर 90 डिग्री, यानी कि ये कोण और ये कोण 90 डिग्री का हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब ले लेंगे त्रिभुज ए बी सी। तो यहाँ पर लिख लेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में। तो देखिए त्रिभुज ए बी सी में क्या होगा कि यहाँ पर देखिए हमको कोण बी निकालना है और ये कोण हमारा देखिए 90 डिग्री आ चुका है और ये 30 डिग्री है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कोण बी बराबर देखिए 180 में से क्या करेंगे, इन दो कोणों को जोड़ करके घटा देंगे। तो यहाँ पर 180 माइनस हो जाएगा कोण ए और प्लस कोण सी, यानी कि ये वाला कोण और ये वाला कोण, और इसमें से देखिए घटा देंगे तो हो जाएगा कोण बी बराबर 180 माइनस यहाँ पर देखिए कोण ए कितना है 30 डिग्री है, तो यहाँ पर 30 डिग्री और यहाँ पर हो जाएगा प्लस का 90 डिग्री। अब यहाँ पर देखिए कोण बी बराबर हो जाएगा 180 में से जो है कितना घटा देंगे, यहाँ पर देखिए 120 डिग्री, तो यहाँ पर आ जाएगा कोण बी बराबर 60 डिग्री। तो इस प्रकार से देखिए ये 60 डिग्री का कोण आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कोण बी हमारा आ चुका है और अब इसी प्रकार से हम ए बी डी ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर लिख लेंगे इसी प्रकार, इसी प्रकार देखिए इसी प्रकार से अब हम क्या करेंगे, अब ये वाला कोण ज्ञात कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं। इसी प्रकार त्रिभुज ए बी डी में, तो देखिए अब यहाँ पर कोण ए हमको ज्ञात करना है, तो यहाँ पर लिख लेंगे कोण ए बराबर हो जाएगा देखिए 180 में से क्या करेंगे, इन दो कोणों को जोड़ करके घटा देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस, देखिए ये कोण है 40 डिग्री, तो यहाँ पर 40 डिग्री कर लेंगे और प्लस हो जाएगा 90 डिग्री। तो देखिए इन दोनों को जोड़ करके घटाएंगे तो कोण ए कितना हो जाएगा, तो 180 माइनस यहाँ पर देखिए हो जाएगा 130 डिग्री। तो इस प्रकार से यहाँ पर कोण ए बराबर हो जाएगा 50 डिग्री। तो इस प्रकार से देखिए कोण ए और कोण बी हमारा निकल आएगा। अब जो हम क्या करेंगे, अब हमको जो है ये पूरा कोण निकालना है और यहाँ पर ये पूरा कोण निकालना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि लिखेंगे कोण सी ए डी बराबर सी ए डी बराबर सी ए डी बराबर हो जाएगा 30 डिग्री। देखिए ये 30 डिग्री आया है, 30 डिग्री और प्लस आ जाएगा देखिए 50 डिग्री, क्योंकि ये 50 डिग्री आया है। तो यहाँ पर देखिए 30 और 50 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 80 डिग्री। इसी प्रकार से अब दूसरा कोण ज्ञात कर लेंगे, कोण सी बी डी बराबर सी बी डी बराबर, तो देखिए सी बी डी बराबर कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री, यानी कि ये कोण हमारा सिक्सटी डिग्री निकला था और ये चालीस डिग्री, तो यहाँ पर साठ में चालीस जोड़ देंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा सौ डिग्री। तो इस प्रकार से ये सवाल भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अंकों की एक संख्या का योग बारह है, यदि उस संख्या में से छत्तीस घटा दिया जाए तो संख्या के अंकों का स्थान बदल जाता है, संख्या ज्ञात कीजिए। दो अंकों की एक संख्या का योग बारह है, यदि उस संख्या में से छत्तीस घटा दिया जाए तो संख्या के अंकों का स्थान बदल जाता है, संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए दो अंकों की एक संख्या कहा गया है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेंगे कि माना इकाई का अंक बराबर, माना इकाई का अंक बराबर x है तथा दहाई का अंक बराबर तथा दहाई का अंक बराबर y है। तो इस तरीके से देखिए मान लेंगे इकाई और दहाई का अंक, और उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए दहाई का अंक जो होता है वो अपने से दस गुना होता है, इसलिए यहाँ पर संख्या क्या हो जाएगी, तो यहाँ पर लिख लेंगे तो संख्या बराबर, तो संख्या बराबर यहाँ पर हो जाएगी दस वाई प्लस एक्स, यानी कि जो दहाई का अंक है उसमें दस से गुणा कर देंगे तो दस वाई प्लस एक्स हो जाएगा, या तो एक्स प्लस टेन वाई भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये संख्या हो जाएगी। अब यहाँ पर लिख लेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। तो यहाँ पर देखिए प्रश्नानुसार लिखेंगे तो हो जाएगा, देखिए दो अंकों की एक संख्या का योग बारह है कहा गया है। तो यहाँ पर देखिए जो है दो अंकों की संख्या का योग बारह है, तो यहाँ पर देखिए दो अंक जो हैं वो कौन से हैं, एक्स और वाई हैं। तो यहाँ पर देखिए एक्स प्लस वाई कर देंगे, एक्स प्लस वाई बराबर बारह कर दिया जाएगा, तो ये हो जाएगा समीकरण एक। और इसी प्रकार से यहाँ पर ये देखिए हो जाएगा प्रथम शर्त से, प्रथम शर्त से यहाँ पर लिख लेंगे, और द्वितीय शर्त से देखिए द्वितीय समीकरण बनेगी, तो यहाँ पर लिख लेंगे द्वितीय शर्त से, द्वितीय शर्त से। तो यहाँ पर देखिए द्वितीय शर्त क्या है, यदि उस संख्या में से छत्तीस घटा दिया जाए, यानी कि जो ये संख्या है इस संख्या में से अगर छत्तीस घटा दिया जाए तो यहाँ पर देखिए दस वाई और प्लस का एक्स है, इसमें से अगर छत्तीस घटा दिया जाए तो क्या हो जाएगा, देखिए छत्तीस घटा दिया जाए तो संख्या के अंकों का स्थान बदल जाता है। तो यहाँ पर देखिए संख्या के अंकों का स्थान बदल देंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए जो इकाई के स्थान पर संख्या है उसको दहाई के स्थान पर ले जाएंगे और जो दहाई के स्थान पर है उसको इकाई के स्थान पर ले जाएंगे। यानी कि देखिए यहाँ पर टेन वाई प्लस एक्स है, यानी कि दहाई के स्थान पर वाई है और इकाई के स्थान पर एक्स है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दहाई के स्थान पर एक्स कर देंगे और इकाई के स्थान पर वाई कर देंगे, तो हमारी संख्या ये बनेगी, यानी कि दस एक्स प्लस वाई बनेगी। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, यानी कि समीकरण बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो है एक्स हो जाएगा, यानी कि ये वाला एक्स और यहाँ पर इस एक्स को पक्षांतर कर लेंगे तो यहाँ पर टेन एक्स हो जाएगा माइनस का, क्योंकि यहाँ पर प्लस का इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, और फिर यहाँ पर प्लस का टेन वाई है और ये वाला जो है वाई इधर ले जाएंगे तो माइनस का वाई हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए इसको इधर पक्षांतर कर लेंगे छत्तीस का, तो ये प्लस का छत्तीस हो जाएगा। अब जो है यहाँ पर देखिए एक्स में से टेन एक्स को हटाना है तो यहाँ पर देखिए माइनस का नाइन एक्स हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए प्लस का नाइन वाई हो जाएगा और बराबर हो जाएगा छत्तीस। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे कि जो है माइनस का नौ कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से देखिए x बचेगा और माइनस का y बचेगा और इधर माइनस का जो नौ कॉमन लिए उसको इधर भेज देंगे तो नौ चौक छत्तीस यानी कि माइनस का चार आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर माइनस का चार आ जाएगा। अब ऊपर देखिए समीकरण क्या है, वो समीकरण इसके नीचे उतार लेंगे और इसको समीकरण दो मान लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ऊपर है समीकरण एक क्या है, देखिए x प्लस वाई बराबर बारह। यहाँ पर देखिए हो सकता है आप लोगों के समझ में ना आया हो, देखिए यहाँ पर नौ कॉमन लेंगे माइनस का, तो यहाँ पर देखिए प्लस का x बचेगा और माइनस का y बचेगा और माइनस का नौ इधर ले जाएंगे तो देखिए इधर गुणे में उधर जाएगा तो बटे में हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए भाग करेंगे छत्तीस को तो नौ चौक छत्तीस यानी कि यहाँ पर माइनस का चार आ जाएगा। अब इसको जो है देखिए ये समीकरण एक है, अब इसको क्या करेंगे, इसको देखिए लिख लेंगे जोड़ने पर, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसके चिन्ह जो है विपरीत है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे जोड़ने पर। तो यहाँ पर देखिए जब जोड़ने पर लिखेंगे तो यहाँ पर हमारा y वाला पद कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पर y के जो चिन्ह हैं वो विपरीत हैं। तो यहाँ पर देखिए लिख लेंगे जोड़ने पर, जोड़ने पर। तो यहाँ पर देखिए जो ये y वाले पद हैं ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स बराबर, यहाँ पर देखिए ये भी आपस में घट जाएंगे तो बारह में से चार जाएगा तो यहाँ पर आठ बचेगा और फिर x बराबर हो जाएगा देखिए आठ बटे दो और यहाँ पर देखिए x की वैल्यू चार आ जाएगी। तो इस प्रकार से देखिए x की वैल्यू आ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ से हम x की वैल्यू किसी भी समीकरण में रख करके y की वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिख लेंगे x का मान, x का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो देखिए समीकरण एक क्या है उसमें रख लेंगे। इधर साइड में क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर बारह, तो यहाँ पर देखिए एक्स प्लस वाई बराबर बारह है, वाई का मान जो है यहाँ पर देखिए एक्स का मान निकला है सारी, तो x का मान यहाँ पर रख लेंगे। तो देखिए x प्लस वाई बराबर बारह है, तो यहाँ पर x की वैल्यू निकली है चार, तो यहाँ पर चार रख लेंगे और प्लस वाई बराबर बारह हो जाएगा। और फिर y बराबर देखिए बारह माइनस चार हो जाएगा और फिर y बराबर आठ हो जाएगा, यानी कि y की जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, तो आठ आ जाएगी। और x की वैल्यू जो है वो x की वैल्यू पहले निकाल चुके हैं, यानी कि x की वैल्यू यहाँ पर चार आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले देख लीजिए यहाँ पर संख्या ज्ञात करनी थी, हम केवल x और y के मान निकाले हैं, तो अभी थोड़ा सा आगे और सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ पर लिख लीजिए तो संख्या बराबर, तो संख्या बराबर देखिए संख्या क्या माने थे, टेन वाई प्लस एक्स, तो इसमें x और y के मान रख लेंगे तो हमारी संख्या निकल आएगी। तो यहाँ पर देखिए टेन इंटू एट हो जाएगा और प्लस फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दस अट्ठे अस्सी और अस्सी में चार जोड़ेंगे तो चौरासी आ जाएगी, यानी कि चौरासी वो संख्या निकल आएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, तीन मीटर व्यास का चौदह मीटर गहरा कुआं, तीन मीटर व्यास का चौदह मीटर गहरा कुआं तीस रुपया प्रति घन मीटर की दर से खोदने में कितना रुपया खर्च होगा। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार बीस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए व्यास दिया हुआ है, यानी कि डी बराबर दिया हुआ है तीन मीटर, डी बराबर दिया हुआ कितना, तीन मीटर। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर इसकी सहायता से हम जो है त्रिज्या निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ पर व्यास दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए त्रिज्या आर बराबर हो जाएगा डी अपान टू, तो यहाँ पर देखिए डी कितना है, थ्री है, तो थ्री बाई टू हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए तीन का आधा करेंगे तो यहाँ पर वन पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये इसकी त्रिज्या निकल आएगी। और फिर देखिए ऊंचाई दी हुई है इसकी, यहाँ पर देखिए जो है चौदह मीटर गहरा कुआं कहा गया है, तो इसकी ये ऊंचाई हो जाएगी। तो ऊंचाई एच बराबर हो जाएगा चौदह मीटर, चौदह मीटर। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे कि जो बेलनाकार कुआं बन रहा है, देखिए कुआं इस तरीके से कुछ बनेगा, यानी कि इस तरीके से गोल कुआं होगा। और फिर यहाँ पर देखिए ये इसकी गहराई होगी, तो यही इसकी जो गहराई होगी यही क्या हो जाएगी, इसकी ऊंचाई हो जाएगी। इस तरीके से देखिए कुआं होगा, तो ये जो गहराई है यही इसकी ऊंचाई हो जाएगी। तो ये यहाँ पर देखिए चौदह मीटर दी हुई है और त्रिज्या इसकी दी हुई है, यानी कि व्यास पूरा ये दिया हुआ है व्यास, तो यहाँ पर इसकी त्रिज्या जो होगी वो क्या हो जाएगी, व्यास की आधी हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये ऊंचाई और त्रिज्या हो जाएगी। अब क्या करेंगे, अब बेलन का आयतन निकाल लेंगे। तो देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला क्या होता है, लिख लेते हैं। बेलन का आयतन बराबर बेलन का आयतन बराबर, तो देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पर पाई का मान रख देंगे बाईस बटे सात और उसके बाद फिर आर स्क्वायर का मतलब क्या होगा, वन पॉइंट, देखिए one point five multiply by one point five यानी कि दो बार है आर स्क्वायर है तो यहाँ पर दो बार रख लेंगे और फिर एच बराबर हो जाएगा चौदह। अब यहाँ पर क्या करेंगे, सात को जो है सात से जो है चौदह को भाग कर देंगे तो सात दूनी चौदह यानी कि यहाँ पर दो आ जाएगा और फिर यहाँ पर बाईस दुना चौवालीस हो जाएगा और फिर गुणे यहाँ पर देखिए पंद्रह गुणे पंद्रह करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह पंद्रह ही हम दो सौ पच्चीस और यहाँ पर देखिए दो अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा यानी कि यहाँ पर दशमलव आ जाएगा। अब दो पॉइंट दो पाँच का चौवालीस से गुणा कर लेंगे तो इधर साइड में कर लेते हैं, देखिए दो पॉइंट दो पाँच का चौवालीस से गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए चार पंचे बीस, बीस का जीरो, चार दूनी आठ और आठ दो दस, दस का जीरो हो जाएगा, फिर चार दूना आठ और आठ एक नौ यानी कि यहाँ पर नौ सौ आ जाएगा। और इसी तरीके से इस वाले चार से गुणा करेंगे तो फिर यही संख्या आएंगी, तो एक क्रॉस लगा करके इधर से यही संख्याएं फिर नोट कर लेते हैं और फिर इन सभी को जोड़ लेते हैं तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, यहाँ भी जीरो हो जाएगा और यहाँ पर नौ हो जाएगा और यहाँ पर नौ हो जाएगा। अब देखिए दो अंकों के बाद दशमलव लगा है तो दो अंकों के बाद दशमलव लगा लेंगे तो यहाँ पर देखिए निन्यानबे आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखिए कितना आ जाएगा निन्यानबे घन मीटर। तो ये हो जाएगा बेलन का आयतन। अब देखिए हमको क्या करना है, हमको जो है यहाँ पर दिया गया है कि गहरा कुआं है, फिर तीस रुपया प्रति घन मीटर की दर से खोदने में कितना रुपया खर्च होगा, ये हमको निकालना है। तो यहाँ पर लिख लेंगे चूंकि चूंकि एक घन मीटर खोदने का खर्च बराबर एक घन मीटर कुआं खोदने का खर्च बराबर कुआं खोदने का खर्च बराबर, तो देखिए एक घन मीटर कुआं खोदने का खर्च कितना है, तो ये तीस रुपया दिया हुआ, तो यहाँ पर तीस रुपया लिख लेंगे। और फिर यहाँ पर देखिए हमको निकालना क्या है कि निन्यानबे घन मीटर यानी कि जितना गहरा कुआं खोदा है उसका पूरा आयतन ये निकाला गया है। तो निन्यानबे घन मीटर कुआं खोदने का खर्च कितना होगा, तो वो यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो निन्यानबे घन मीटर कुआं खोदने का खर्च बराबर, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, इस तीस का निन्यानबे से गुणा कर लेंगे तो तीस गुणे निन्यानबे हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तीन नौ सत्ताईस, सत्ताईस का सात हो जाएगा और फिर देखिए तीन नौ सत्ताईस और सत्ताईस दो कितना हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखिए एक जीरो बढ़ जाएगा तो दो हज़ार नौ सौ सत्तर रुपया हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स।
देखिए यदि ए बराबर यहाँ पर ए के अवयव दिए हुए हैं एक तीन पाँच सात तथा बी बराबर पाँच सात आठ नौ, तो ए यूनियन बी तथा ए इंटरसेक्शन बी का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में पूछा गया है। देखिए समुच्चय आपके कोर्स में नहीं है, लेकिन तब भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, या हो सकता है 2019 में रहा हो, क्योंकि इस टाइम तो आपके सिलेबस में समुच्चय वाला चैप्टर नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन देख लीजिए 2019 में पूछा गया है, इसलिए आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। और इससे पहले आप लोग थर्ड सेमेस्टर में जो है समुच्चय पढ़ भी चुके हो, तो बहुत ही आसानी से इसको सॉल्व किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देखिए ए के अवयव कितने दिए हुए हैं, एक तीन पाँच सात ये दिए हुए हैं ए के अवयव, और बी के दिए हुए हैं कितने, देखिए पाँच सात आठ और नौ ये दिए हुए हैं बी के अवयव। तो इनमें देखिए हमको करना क्या है, ए यूनियन बी पहले निकालना है, ए यूनियन बी। तो देखिए ए यूनियन बी का मतलब है कि जो दोनों में कॉमन हो उसको भी एक बार, और जो कॉमन ना हो उसको भी एक बार लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर वन इसमें नहीं है तब भी इसको लिखेंगे, उसके बाद थ्री देखिए इसमें नहीं है तब भी इसको लिखेंगे, और फाइव देखिए इसमें है कॉमन है तब भी इसको लिखेंगे, और सात भी कॉमन है तो यहाँ पर देखिए सात को भी लिखेंगे, यानी कि एक बार लिखेंगे कॉमन है तब भी एक बार, और कॉमन नहीं तब भी एक बार, और फिर यहाँ पर हो जाएगा आठ और फिर नौ। तो इस प्रकार से ए यूनियन बी ये हो जाएगा। और ए इंटरसेक्शन बी देखिए, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब जो कॉमन है वही इसमें रखे जाएंगे अवयव। तो यहाँ पर देखिए कॉमन सिर्फ पाँच है और सात है, तो यहाँ पर पाँच और सात ही ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, कोण बी ए सी का देखिए मान दिया हुआ चालीस डिग्री, तो कोण ओ बी सी तथा कोण ओ सी बी का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में पूछा गया है। यहाँ पर कहा गया देखिए निम्न चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, यानी कि ये कहा गया है कि ओ जो है वो वृत्त का केंद्र है, और कोण B A C B A C ये दिया हुआ है चालीस डिग्री, तो कोण O B C O B C यानी कि ये कोण हमको निकालना है, और कोण ओ सी बी यानी कि ओ सी बी ये वाला कोण निकालना है, यानी कि ये दोनों कोण हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग एक पल में पढ़े होंगे या हमने भी पढ़ाया है कि एक ही जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है, यानी कि ये कोण जो 40 डिग्री का है तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा इसके दो गुना यानी कि 80 डिग्री का। और देखिए यदि ये कोण जो है दिया होता तो हम क्या करते, तो हम ये प्रमेय लगा देते कि जो परिधि पर बना कोण है वो केंद्र पर बने कोण का आधा होता है। तो इस प्रकार से ये इसका आधा हो जाता है। तो इस प्रकार से ये प्रमेय यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि एक ही जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है। तो चलिए देखते हैं, एक ही जीवा द्वारा, एक ही जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर बना कोण, वृत्त के केंद्र पर बना कोण, केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का, परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है, दो गुना होता है। तो इस तरीके से ये प्रमेय लिख लेंगे। तो यहाँ पर हमारा देखिए कोण B O C, B O C, B O C यानी कि ये कोण कितना हो जाएगा, टू इंटू कोण बी ए सी यानी कि बी ए सी ये वाला कोण। तो यहाँ पर देखिए टू इंटू यहाँ पर ये चालीस डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कुल मिलाकर के निकल आएगा अस्सी डिग्री। तो इस प्रकार से हमारा ये कोण जो है निकल आएगा, यानी कि कोण बी ओ सी ये वाला कोण हमारा निकल आएगा। अब हम यहाँ पर लिख लेंगे कि त्रिभुज बी ओ सी में, त्रिभुज बी ओ सी में यानी कि बी ओ सी ये वाला त्रिभुज ले लेंगे। तो यहाँ पर लिख लेंगे देखिए ओ बी बराबर ओ सी, ओ बी बराबर ओ सी, क्योंकि ये वृत्त की त्रिज्याएं हैं, वृत्त की त्रिज्याएं हैं इसलिए बराबर होंगी, क्योंकि वृत्त की सभी त्रिज्याएं बराबर होती हैं। तो इस प्रकार से वृत्त की त्रिज्याएं हैं इसलिए बराबर होंगी। और जब ये त्रिज्याएं हैं और ये बराबर होंगी तो देखिए इनके जो सामने के कोण हैं वो भी बराबर होंगे। तो यहाँ पर लिख लेंगे अतः, अतः कोण ओ बी सी, देखिए ओ बी सी बराबर ओ बी सी बराबर कोण O C B, O C B, O C B, इस प्रकार से ये दोनों कोण बराबर हो जाएंगे। तो देखिए ये दोनों कोण बराबर हैं तो इनके बराबर हम मान लेंगे x, यानी कि ये दोनों कोण क्या होंगे, x डिग्री के हो जाएंगे। और अब जो है क्या करेंगे कि अब इन तीनों कोणों का योग करके 180 के बराबर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा कोण, देखिए ओ बी सी बराबर, sorry O B C plus O B C plus कोण, कोण बी सी ओ और प्लस कोण हो जाएगा सी ओ बी, कोण सी ओ बी बराबर हो जाएगा 180 डिग्री के। तो यहाँ पर देखिए ओ बी सी ये एक्स डिग्री माने हैं और प्लस यहाँ पर देखिए बी सी ओ यानी कि ये कोण भी एक्स डिग्री है और प्लस कोण सी ओ बी, सी ओ बी हम ऊपर निकाल चुके हैं 80 डिग्री, तो यहाँ पर 80 डिग्री हो जाएगा बराबर 180 डिग्री। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों एक्स को जोड़ देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए टू एक्स, तो यहाँ पर देखिए टू एक्स प्लस अस्सी डिग्री बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। अब यहाँ से देखिए टू एक्स बराबर हो जाएगा 180 माइनस अस्सी डिग्री तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए x की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पर देखिए 80 घटाएंगे इसमें से तो हो जाएगा 100 और इस दो को इसके बटे में ले आएंगे तो यहाँ पर देखिए x बराबर आ जाएगा 50 डिग्री। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए x बराबर 50 डिग्री आ गया, यानी कि ये कोण जो है 50 डिग्री का हो जाएगा और ये कोण भी 50 डिग्री का हो जाएगा। तो इस प्रकार से यही दोनों कोण हमको निकालने थे। तो यहाँ पर साइड में इधर लिख लेंगे आता है, आता है कोण ओ बी सी बराबर ओ बी सी बराबर कितना हो जाएगा 50 डिग्री और इसी प्रकार से कोण ओ सी बी बराबर ओ सी बी बराबर, तो देखिए ओ सी बी भी जो है 50 डिग्री का हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये सवाल भी हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, छः अंकों की बड़ी से बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। छः अंकों की बड़ी से बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में आया हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख लेंगे कि छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है। छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या बराबर छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, तो यहाँ पर देखिए हो जाएगी नौ लाख निन्यानबे हज़ार नौ सौ निन्यानबे, नौ लाख निन्यानबे हज़ार नौ सौ निन्यानबे, ये हो जाएगी छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या। और अब इसका क्या करेंगे, इसका जो है हम वर्गमूल निकाल लेंगे और वर्गमूल निकालने पर जो शेष बचे वो संख्या इसमें से घटा देंगे तो वही जो है क्या हो जाएगी, पूर्ण वर्ग संख्या छः अंकों की सबसे बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले हम इसका वर्गमूल निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम इधर से दो दो के जोड़े बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक जोड़ा हमारा ये बना और एक ये बना और एक ये बना। अब यहाँ पर ऐसी संख्या लेते हैं जिसका स्क्वायर करने पर निन्यानबे से ज़्यादा ना हो, या तो उससे कम रह जाए या तो निन्यानबे के बराबर हो जाए। तो यहाँ पर देखिए नौ नवा इक्यासी होता है और अगर दस लेंगे तो दस दहमा सौ हो जाता है जो कि ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर नौ बार ये जाएगा तो यहाँ पर देखिए नौ नवा इक्यासी हो जाएगा। अब इक्यासी को निन्यानबे में से घटाएंगे तो यहाँ पर देखिए आठ हो जाएगा और यहाँ पर एक हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अट्ठारह शेष आ रहा है। और फिर जो है अब क्या करेंगे, ऊपर से एक जोड़ा उतार लेंगे। तो यहाँ पर देखिए निन्यानबे, यानी कि यहाँ पर देखिए एक संख्या नहीं उतरती है, जोड़ा ही साथ में उतरता है। तो यहाँ पर दो संख्या ऊपर से उतार लेंगे। अब जो है यहाँ पर नौ देखिए जोड़ लेंगे इसमें तो नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जिस संख्या से जो है गुणा करते हैं वही संख्या यहाँ पर नीचे जोड़ते भी हैं। तो यहाँ पर देखिए अट्ठारह हो जाएगा। अब देखिए कितनी बार जाएगा, तो अब जाएगा देखिए नौ बार फिर जाएगा। तो यहाँ पर नौ बार ले जाएंगे तो यहाँ पर देखिए नौ नवा इक्यासी, इक्यासी का एक हो जाएगा और फिर नौ अठे बहत्तर और बहत्तर और आठ कितना हो जाएगा, तो बहत्तर आठ हो जाएगा अस्सी, तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। और फिर नौ एक कम नौ और नौ एक कम नौ हो जाएगा और नौ और आठ कितना हो जाएगा, तो नौ आठ सत्रह हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको भी घटा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ में से एक घटाएंगे तो आठ आएगा और यहाँ पर देखिए नौ हो जाएगा और यहाँ पर एक हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर एक सौ अट्ठानबे आ जाएगा। अब ऊपर से दो संख्याएं फिर उतार लेंगे तो यहाँ पर निन्यानवे हो जाएगा। अब इधर देखिए नौ को पुनः जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए नौ दूनी अट्ठारह यानी यहाँ पर आठ हो जाएगा और यहाँ पर नौ हो जाएगा और यहाँ पर एक, यानी कि एक सौ अट्ठानबे यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए कितनी बार जाएगा, तो यहाँ पर देखिए नौ बार फिर ले जाएंगे तो यहाँ पर नौ नवा इक्यासी, इक्यासी का एक हो जाएगा और फिर नौ अठे बहत्तर और बहत्तर और आठ कितना हो जाएगा, बहत्तर आठ अस्सी, अस्सी का जीरो हो जाएगा। फिर नौ नवा इक्यासी और इक्यासी और आठ कितना हो जाएगा, तो इक्यासी आठ हो जाएगा नवासी, नवासी का नौ हो जाएगा और फिर नौ एक कम नौ और फिर जो है नौ और आठ कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा सत्रह। अब इसको भी घटा लेंगे तो यहाँ पर देखिए घटाएंगे तो नौ में से एक जाएगा तो आठ बचेगा, यहाँ पर जो है नौ बचेगा और फिर यहाँ पर देखिए एक हासिल इधर से ले लेंगे तो यहाँ अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह में से नौ घटाएंगे तो नौ बचेगा और फिर यहाँ पर देखिए अट्ठारह बचेगा, अट्ठारह में से सत्रह जाएगा तो एक बचेगा, यानी कि यहाँ पर जो है एक हज़ार नौ सौ अट्ठानबे शेष बच जाएगा। तो इस प्रकार से यही संख्या हम जो है इस बड़ी वाली संख्या से घटा लेंगे तो जो बचेगी वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या होगी। तो यहाँ पर लिख लेंगे अतः अतः छः अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या बराबर, अतः छः अंकों की, अतः छः अंकों की सबसे बड़ी सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या बराबर, पूर्ण वर्ग संख्या बराबर। तो देखिए पूर्ण वर्ग संख्या क्या हो जाएगी, तो इसमें जो है घटा लेंगे हम। देखिए छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो गई और इसमें से जो शेष बच रहा है इसको घटा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए नौ में से आठ जाएगा तो एक बचेगा, फिर यहाँ नौ में से नौ जाएगा तो जीरो बचेगा और फिर यहाँ पर नौ में से नौ जाएगा तो जीरो बचेगा और फिर नौ में से एक जाएगा तो आठ बचेगा और फिर यहाँ पर निन्यानबे बचेगा। तो इस प्रकार से ये जो संख्या बचेगी ये पूर्ण वर्ग संख्या होगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयताकार बाग की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। एक आयताकार बाग की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। यदि बाग का क्षेत्रफल 243 वर्ग मीटर हो तो बाग की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेंगे, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कि एक आयताकार बाग की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। तो यहाँ पर मान लेंगे कि माना माना आयत की चौड़ाई बराबर, माना आयत की चौड़ाई बराबर, तो देखिए चौड़ाई x मान लेंगे, x है तो उसकी लंबाई क्या हो जाएगी कि, तो देखिए लंबाई यहाँ पर कहा गया कि चौड़ाई की तीन गुनी है, तो आयत की लंबाई बराबर कितनी हो जाएगी, तो लंबाई हो जाएगी थ्री एक्स। और फिर देखिए कहा गया है यदि बाग का क्षेत्रफल 243 वर्ग मीटर हो तो बाग की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर फार्मूला लगा देंगे, जो है आयत का क्षेत्रफल बराबर, आयत का क्षेत्रफल बराबर, तो देखिए आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो यहाँ पर देखिए लंबाई गुणे चौड़ाई कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए आयत के क्षेत्रफल का फार्मूला ये है, और यहाँ पर देखिए आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है 243, तो यहाँ पर क्षेत्रफल की जगह पर 243 लिख लेंगे और लंबाई और चौड़ाई जो माने हैं वो रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए लंबाई है थ्री एक्स और चौड़ाई है एक्स। अब यहाँ पर देखिए 243, यहाँ पर देखिए 243 हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर को इधर ही रखेंगे और थ्री को उधर पक्षांतर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर यानी कि ये समझ लीजिए कि इधर ही है और इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो ये जो है इधर देखिए गुणा कर रहा है तो इधर जाएगा तो भाग करेगा, यानी कि दो सौ तैंतालीस बटे तीन हो जाएगा। और फिर जो है यहाँ पर तीन से इसको भाग कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस और तीन एक कम तीन यानी कि इक्यासी हो जाएगा। और फिर x बराबर यहाँ पर देखिए इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट लग जाएगा यानी कि अंडर रूट के अंदर इक्यासी हो जाएगा। और फिर यहाँ पर x बराबर हो जाएगा, देखिए इक्यासी का वर्गमूल निकालेंगे तो देखिए नौ आ जाएगा यानी कि x बराबर नौ आ जाएगा। यहाँ पर देखिए कहा गया था कि जो है बाग की लंबाई ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर देखिए बाग की लंबाई जो है हम थ्री एक्स माने थे, तो यहाँ पर लिख लेंगे अतः अतः बाग की लंबाई बराबर, अतः बाग की लंबाई बराबर, तो देखिए लंबाई थ्री एक्स माने थे तो यहाँ पर थ्री इंटू नाइन हो जाएगा यानी कि नौ त्रिक सत्ताईस हो जाएगा। और देखिए मीटर में था तो इसलिए यहाँ पर लिख लेंगे सत्ताईस मीटर। तो इस प्रकार से बाग की लंबाई आ जाएगी। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।